जाहिन दोस्तों कैसे हैं आप लोग सब्सक्राइब करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल प्रेडिक्शन राजा में दोस्तों भी हम बात करेंगे ओमेंज एस या कप ट्वेंटी का जो कल के दिन पहला मुकावला खेला जाएगा पाकिस्तान में वर्सेज मालेसिया ओमे से जोइन होने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा आप इसी वीडियो के चले चाहिएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में दोस्त आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलिगरां चैनल का लिंक उसके उपर क्लिक करके आप सभी को वहां पर जोइन कर ले अब दोस्तों यहां पर बात करेंगे प्लियर्स टु वार्ट ची बैटिंग में आपको दिख जाएंगे ऐम इलिया सा दस्म लास्ट के दस मैच में मलेशिया में के तब से दोसो पचाशी रन ठोग दिया 36 का बैटिंग एवरेज एक सो तीरे का स्टैक रिट है उसके लाब बात करेंगे इंदवाजी सेक्षन से तो यहां पर आपको दिख जाएंगे ऐस आजमी लास्ट के दस मैच में 15 विगेट ली है 3.78 का एकोनोमी है लगवक 13 का स्टैक रिट है उसके अलाबा यहां पर नूर दानिया दिख जाएंगे 10 मैच 10 विगेट 4 का एकोनोमी है 18.60 का स स्टैक रिट है दोस्तों यहां पर स्टैक रिट का मतलब यह होता है कि इतने बॉल में जाकर उनको विगेट मिल जाता है अगर हमां बात करेंगे आपसी मैच को लेके तो 2018 में एक मुकाबला हुआ था जहां पर पाकिस्तान में पहले बल्लेवाजी कट हुए बोड पर लग टागेट दिखेगा जो कि पाकिस्तान में एक से दो विगेट खुए के टागेट को चेस कर लेंगी तो टॉस का इस मैच में बहुत ज्यादा आपको जो है कहते हैं आहम किरदार नजर आने वाले टाउसका बात करें बल्लेवाजी में तो नहीं दाखान एक की थी जवेडि आजिमी चारवर चौतीस नहीं की विगेट नूर नादारिया एक गयारा जीरो बल्लेवाजी में किष्ट्यान वहांपर साथ की थी यकूप चार विझार दूरा सिंगना मीं ग्यारा एस आजिमी थीन उसके अलावा यहां पे जाती इसमाइल जीरो एमिज जैड आजमी एक उसके लब आइना दो नूर हयाती जाकारिया जीरो आइना हमीज एक और नूर नजारिया यहां पर एक रण की थी बात करें कि यहां पर गंदवाजी में डी वैक डाली थी तीन ओवर एक मैडन पांच जीरो विकेट ध्यान दीजेगा इनका टॉप अडर के वल्लेवाज हैं वह दोस्तों आपको ठीक ठाक दिखेंगे रन नहीं भी करेंगे तो वैसे वह बॉल आराम से खेल लेते हैं फिर ज दूस्तों यहां पर हां बात करेंगे सबसे इंपोटेंट सेक्शन में यह है यह सेक्शन जहां पर आपको मालूम चलेगा कि पिलएर का डेसेंट फॉर्म कैसा है हम देखेंगे दोनो टीम के फिलियर के लास्ट के चार से पांस टी 20 मैंच में किस ने कितने डी यहीं मेंके प्लास सपतरी यहां पर इंटरनेशनल प्लास डूमेश्टिक दोनों मैच इंप्लूर है बीस्पा मरुपक्ले के बात कर लेंगे 28 21 19 41 13 पोटी सिंथे निदाधार 77 82 15 69 39 पोटी सदिए है एहंटर 69 76 14 29 15 पोटी सदिए डैना वैग 12 631 54प दिए है आइमिल्यासा 97 66 20 40 और 69 पोंट्स दी है मुनिवाली 253 38 25 49 पोंट्स दी है ऐस आजमी 152 105 68 10 74 पोंट्स दी है अलिया रियाज 5 24 22 19 और 7 पोंट्स दी है मन अनवर 6 31 62 पोंट्स दी है दुरा सिंग्नम 26 23 60 20 76 पंट्स दी है अनुमा तर्टी पिंटी शक्रतितहिए ठीए उसे मुंटब़ब यहाँ तु कर्णार रखेगा बहुत थरीपिक आपके लिए बन सकती है बेतरीन स्पीन गेंधराजी घरालती है, चार-थीज, चार-चार-चार-चार तेलिग्राम पे अपडेट कर दूंगा, बात करेंगे तो यह पीज जो है, बॉलिंग फ्रेंड्ली विकेट दीखेगा, एविडे जिसकोर यहाँ पे 85 का रहता है, अगर बात करें पेस बरसेज़ इस्पीन में तो यहाँ पेस्पीनर्स को ज़्यादा मुदद मिलेगा T20 स्टेट्स को लेकर बात कर लेंगे लास्ट के 5 मैच में इस पीछ का इविडेज स्कूर 82 है मैं आप सभी एक विनेट का वक्त लेना चाहूंगा इस एक विनेट में आप लोग को बस चार काम करने हैं सबसे पहले वीडियो को दोस्तो लाइक कर देने हैं उसके बाद जो भी भै अभी तक यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियो वैसे आप किस बात की देडिये सब्सक्राइब कर दीजिए आपके 10 से आपके प्यार भाई को बोजे ता मॉटिवेशन मिलेगा और दोस्तो मैं अगर मॉटिवेट होगे दीम बनाऊंगा तो आपको पता ही रिजल्ट कैसा होगा दैन आफ्टर दोस्तो आप लोग में से जो भी भाई अपना फीड़बैक कमेंट सेक्शन में देना चाहते हो जरूर दीजिए और कुछ न कुछ कुछ कैमेंट तो जरूर किजिए मेरे दोस्त उसके बाद अगर आगर आशा पर मेंको ऑलिक्तिंग में बात करूँ बल्लेवाजी करेंगी अदरवाइस मैं दोस्तों विस्मा मड़ू के जगह पर एस अमीन को ट्रै करूँगा तीसरे मैं किसको ट्रै करूँगा हुँ अभी फैनल डिसाइड नहीं कर पाया हूँ क्यूंकि दोस्तो ऐसा हो सकते मैं पाकिस्तान का जढ़ा ज़्यादा गिंदबाद जी अपने टीम में बहुँ उस चैंडिशन में मुझे पाकिस्तान के जो घुब्लय वाज है उसको डॉप करने होंगे पाकिस्तान के सामने जो मलेशिया की तीम है वह 50-55-60 पर भी निपट सकती है तो पहले आते हम और बात करेंगा ठीक है यहां पर यहां पर आप चाहो तो अमिमा सुहेल को ले सकती हो मैंने फिलाल इन से दूरी बनाना उचित समझा है फाइनल टीम में सायद आपको ओमिमा दिख सकती है एस आजमी को मैंने ट्राइक किया है दैन आफ्टर नासरा संदू को लिया है मैंने तूबा हसन को मैंने लिया हुआ उसके बाद अगर साध्या इकवाल खेल जाती है तो सायद से आपको यह मेरे टीम में दिख जाए लेकिन क्यांसस का महिन की खेलने के उसके बाद डियाना वैक आहिनमान अनवर में से आपकी सिस्च को ट्राइब कर सकते हो मैंने यहाँ पे इससे पहले ट्राइक बीसमा महरूप को उसके बाद मेरे पास अभी यह एक पिलिएड्स लेने का मतलब काषकश्चिया कि एसपोट खाली है किसका वैसा वो एसपोट खाली है पाकिस्तान का तो मैं पाकिस्तान का को यह गिंदवाज लूँगा फिलाल के लिए मैंने टीम में जगार दियो है डियाना बैक को अभी देखिए मैंने इस चार गिंदवाज को अपने टीम में जगार दिया है लेकिन मै एक या दो और स्पीनर एड़ करूँगा किसका पाकिस्तान के डिम का वो कौन खेलती है वो प्लिंग लिवन आने के बाद ही मालूम चलेगा मौश्ट अच्छान सद्या एकवाल आपको कल साइध खेलती नज़त आजाए अगर बात करेंगे फाइनल टीम प्रिव्यू को लेक अगर यहां से पाकिस्तान मेंट की पहले बल्ले वाजी आए तभी आप लोग इधर ध्यान दीजेगा मैंने अपने स्मॉल लिखे टीम में फिलाल के लिए कैप्टन से नहीं दादर को संपा है वी सी मैंने इनासरा संदू को संपा है अगर मेरे फाइनल टीम में कोई बदल अगर दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा मिलते है नेक्स वीडियो में तो तक के लिए इंज्वाइ कीजिए अच्छा खासा वीन कीजिए और वैसा फिर से लाश्ट में कराओ टेलीग्राम पर जोइन कर लीजिए इसी वीडियो के फर्स्ट केमेंट में आपको दिख जाएंगे मेरा अटेलीग्राम चैनल का लिंक